आज हम आपके लिए एक ऐसी स्टोरी लेकर आए हैं जो काफी ट्विस्ट और टर्न से भरी हुई है। यह स्टोरी मीडिया के सभी तबकों में छाई हुई है और स्टोरी में कुछ ऐसा है जिसको शुरुआत में देखकर आपको ऐसा लगेगा कि जो दिल्ली हाई कोर्ट है और जो दिल्ली सरकार है उसको लोगों की कोई परवाह नहीं है, लेकिन स्टोरी खत्म होते होते कहानी बिल्कुल बदल जाती है। तो आइए बताते हैं कि आखिर ये कहानी है क्या। delhi high court के लिए फाइव स्टार होटल में एक कोविड हेल्थ फैसिलिटी बनाई जा रही है। आइए आपको इसके बारे में डिटेल में बताते हैं। दिल्ली के Ashoka Hotel में सौ कमरों वाली ये कोविड हेल्थ फैसिलिटी बनाई जा रही है। इसे delhi high court के अनुरोध पर दिल्ली सरकार बनवा रही है। जरूरत पड़ने पर इस फाइव स्टार होटल में दिल्ली हाई कोर्ट के जजों और जुडिशियल ऑफिसर्स के अलावा उनके परिवार वालों का इलाज होगा। इससे जुड़ा एक आदेश रविवार को पास किया गया। आदेश chanakyapuri के एस डी एम गीता ग्रोवर ने पास किया। इसके मुताबिक इस कोविड हेल्थ फैसिलिटी को प्राइमस हॉस्पिटल चलाएगा। यह दिल्ली के chanakyapuri का एक प्राइवेट हॉस्पिटल है। इसी हॉस्पिटल के पास इससे जुड़ी कई अन्य बड़ी जिम्मेदारियां होंगी। इन अहम जिम्मेदारियों में बायोमेडिकल वेस्ट यानी कोविड के इलाज के दौरान टेस्ट किट से लेकर पी पी ई किट जैसे तमाम चीज़ों को डिस्पोज करने का जिम्मा हॉस्पिटल पर होगा। इस फाइव स्टार होटल से लोगों को लाने ले जाने के लिए एम्बुलेंस देने का जिम्मा भी हॉस्पिटल पर होगा। अगर होटल में स्टाफ की कमी होती है तो हॉस्पिटल ही स्टाफ मुहैया कराएगा। Ashoka Hotel के स्टाफ को पी पी ई किट के साथ बेसिक ट्रेनिंग देने का भी आदेश दिया गया है। मरीजों के लिए रूम, हाउसकीपिंग, डिसइंफेक्शन और खाने का प्रबंध होटल करवाएगा। जब एक खर्च आएगा उसे कलेक्ट करने की जिम्मेदारी हॉस्पिटल की होगी। हॉस्पिटल ही होटल की पेमेंट करेगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फैसिलिटी को ऑपरेशनल होने में लगभग एक हफ्ते का समय लग सकता है। उम्मीद यह भी है कि ये इस हफ्ते के अंत तक तैयार हो जाएगा। अब आपके मन में एक सवाल ये उठ सकता है कि आखिर कोविड हेल्थ सेंटर क्या होता है। तो आइए आपको बताते हैं कि ये क्या होता है। कोविड हेल्थ सेंटर में सभी बेड्स के साथ Oxygen की सुविधा होती है। इसमें एक dedicated basic life support ambulance भी होता है। इस एम्बुलेंस में भी पर्याप्त Oxygen होती है ताकि किसी कोविड पेशेंट की हालत बिगड़ने की स्थिति में उसे आसानी से एक जगह से दूसरी जगह लाया या ले जाया जा सके। हालांकि फाइव स्टार होटल में ट्रीटमेंट को लेकर यह सब ऐसे मौके पर हो रहा है जब दिल्ली में बेड्स और Oxygen को लेकर त्राही मची हुई है। आम जनता बेड्स के लिए एक जगह से दूसरी जगह भाग रही है। कई लोग Oxygen की कमी में दम तोड़ दे रहे हैं। इस बात का संज्ञान खुद दिल्ली हाई कोर्ट ने लिया था। इसे लेकर दिल्ली हाई कोर्ट केंद्र और दिल्ली सरकार पर कई तीखी टिप्पणियां कर चुका है। ऐसी ही एक टिप्पणी बाईस मार्च को जस्टिस विपिन सांघी ने की थी। उन्होंने कहा कि कोविड के मामलों में चार गुना बढ़ोतरी हुई है, आम लोगों को बिस्तर नहीं मिल रहे। उन्होंने कहा था कि सड़क पर जो आम आदमी है उसकी छोड़िए, अगर खुद उन्हें भी बेड की जरूरत पड़े तो उन्हें ये आसानी से नहीं मिलेगा। इस बीच दिल्ली की हालत बद से बदतर होती जा रही है। राजधानी में सोमवार को बीस हज़ार दो सौ एक नए मामले सामने आए।
इस दौरान पॉजिटिविटी रेट पैंतीस परसेंट का रहा और तीन सौ अस्सी लोगों की मौत हो गई। आलम यह है कि दिल्ली सरकार को लॉकडाउन एक हफ्ते के लिए बढ़ाना पड़ा और इस बात की भी आशंका है कि इसे और बढ़ाना पड़ सकता है। अभी तक हमने जो आपको कहानी बताई वो सोमवार शाम से लेकर मंगलवार की दोपहर तक का मामला है। इसके बाद कोविड को लेकर delhi high court में एक सुनवाई हुई और अब हम आपको बताते हैं कि इस सुनवाई के दौरान delhi high court ने दिल्ली सरकार से क्या कहा। delhi high court ने कहा कि आज हमको खबरों के माध्यम से पता चला कि दिल्ली सरकार ने delhi high court के जजों के लिए Ashoka Hotel में हॉस्पिटल बेड का इंतजाम किया है। कोर्ट ने कहा कि यह बहुत गुमराह करने वाला है क्योंकि delhi high court ने कभी दिल्ली सरकार से इस बारे में कोई बात नहीं की। कोर्ट ने पूछा कि आखिर आप ऐसे आदेश के जरिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं? क्या आप ये बताना चाहते हैं कि आपने हमको फायदा दिया या आपने हमें खुश करने के लिए ऐसा किया? इसके जवाब में दिल्ली सरकार ने कहा कि मीडिया में इस तरह की गलत रिपोर्टिंग हुई है, जिस पर delhi high court ने कहा कि आपके आदेश में ऐसा लिखा है। कोर्ट ने कहा कि यहां मीडिया गलत नहीं है, यहां आपका आदेश गलत है। आप देख रहे हैं uncut, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम है तरुण।